राधा के लिए यूग की चिंता दिखी प्यार की सनक जे टीवी के सीरियल राधा मोहन में राधा को लग गई है चोट ऐसे में वो कर रही है अपने कमरे में आराम इसी के साथ कमरे का एसी खराब हो चुका है तो भई बस राधा को ठंडी ठंडी हवा मिले इसी लिए देखिए कैसे यूग स्टेबल फैन के सामने बरफ की सिली लेकर बैट गया है ताकि राधा को ठंडी ठंडी हवा मिल सके और देखिए कैसे वो राधा को निहारे जा रहा है खराब हो गया यार यूग के घर की एसी उनके कमरे की एसी खराब हो गई है तो अभी सर्विसिंग करवानी पड़ी की तो अभी क्योंकि यूग नहीं चाहते की राधा की नींद खराब हो इसलिए वो खुदी फैन लाते हैं और उसके सामने बरफ की सिली पकड़के खड़ यूद बैट जाते हैं ताकि थंडी हवा राधिका के पास आती रहे और सची नींद आए बरफ की इस सिली से यूग के हाथ छिल गए है लेकिन फिर भी वो अपनी राधिका यानि की राधा को ठंडी हवा देने में लगा हुआ है अपनी परवा किये बिना भई यही तो है प्यार की सनक जहां यूग राधिका को प्यार करता है तो वहीं राधिका यानि की राधा मोहन के खयालों में खोई हुई है यूग को ये नहीं पता कि राधा तो उससे प्यार ही नहीं करती तो यहां पे पूरा प्रॉपर लव ट्राइंगल दिख रहा होगा आपको यूग राधिका के ख्यालों में राधिका मोहन जी के ख्यालों में मोहन जी अब जब मोहन जी के पास जाओगे जब मीरा हाउस जाओगे तब आपको पताई चलेगा वो किन के ख्यालों में बठां राधिका को मोहन जी की बहुत याद आ रहे है क्योंकि कहिना कि वो अभी राधा है अंदर से फिलाल तो राधिका बिल्कुल नहीं चाहते कि वापस मोहन जी गुन-गुन या उनके परिवार में से कोई भी यूग हाउस या राधिका से वापस कभी मिले तो फिलाल तो राधिका की तरफ से यानि की राधा की तरफ से बहुत बड़ी ना है तो अब देखते हैं क्या होता है भै फिलहाल तो रादिका युक केस प्यार की सनक से अंजान है लेकिन ये प्यार आगे क्या क्या ट्विस्ट लाएगा ये देखना होगा मुंबई से पायल रुपानी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट